तो बेटा हमारा जो जीके का पूरा जो सिले बर से वो खतम हो चुका है अब हम लोग आश्टे स्टार्ट करें हमारा रिवीजन ओके बेटा तो पहला जो हमारा चैप्टर था फ्रूट एंड वेजिटेबल्स तो यहां आज मैं आपको डिवीजन में करवा रही हूं यह आप को डिवीजन करके याद करना है और अच्छे से इसको रीट करना है देखो यहां पर बेटा यहां पर हमें बताया गया है कि हेल्दी फ्रूट और वेजिटेबल्स है वह हमें यहां पर नाम बताया गये थे जैसे यहां पर देखो हम डारेक्ट इसी में हैड डेस में पढ़ है जैसे यह पैट concur है यहां पर यह === है उसको करना थे यह हमारे हम लोड चुका था करते है कि एसेट कि कि हमारी जो आज बाज घो उसमें आइनेम्ल की ग्रूप सब्सक्रिजयक सारे होते हैं, इस्फास ही और हमारे आस्पास ही होते हैं, जैसे फ़र्स्ट है गोक्रोज, हौसफ्लाइल, बटरफ्लाइल, हनी बी, लेड़ी बर, ट्रेगान फास ही, आंड, ये सारे जो इंसेट हैं यह हमें हमारे गहर के आसपास ही अमें मिल जाते हैं, आपने कहीं ना कहीं इनको आपने देखा ही हो, अपने आसपास, okay? तो यह सारी आपको यादानीं 중요한 आपको पिचर है, वो भी आपको याद रखनें कि इसको क्या पैते हैं, जैसे इसको हाउस अचत पथा है? ओपर देखते हैं आपको इसी तरह नाम बोलना मक्धी देखो तो आउसलाइं बोलो आप ले रहे हमारा थर्ड एनिमल वर्ड तो पेटर यहां पर जो ऌनिमल है जो पहला है हमारा यहां पर दिया गया है उसका आईडे नी करना है यहां पर सेंटेंस दिया गया है It is called the sea of the desert कि वो महां का desert कि यानि रण प्रदेश का वो सीप है यानि वो वहां है बोटे तो वो है camel It has eight legs and make it on web कि वो अपना एक leg है अपना जो घर है वो खुद बनाता है तो वो है spider It is a large animal that lives in a water कि water करना सबसे large animal कौन सा है? Blue whale It has black and white creep on its body तो वो कौन होगा? zebra It is an Indian's national animal तो वो तो हम सब जानते हैं वो है tiger It has part sharp spring on its body to protect himself तो वो कौन है? porcupine ओके बेटा तो यहां तक कि जो हमारे revision है आच हम लोग तर्टन तीन चेप्टर तक की ही रखते है बेटा क्या आगे वाले revision में आपको नएस पीडियर में समझाओंगी आपको इसमें कुछ भी लिखना नहीं है इसी आपको read करना है और अच्छे से समझना है वापस आपको recall करना है सब कुछ अके अलाफीज